Black board education में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम 2009 से लेकर और 21 तक के electrostatics के क्वेश्चन को देखेंगे। देखते हैं। अगर आपको इस वीडियो का pdf चाहिए तो इस टेलीग्राम को ज्वाइन करके वहां से प्राप्त कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, कूलम्ब बल क्या है? तो कूलम्ब बल केंद्रीय और विद्युतीय दोनों प्रकार के बल होते हैं, इसलिए इसका आंसर सी होगा। दूसरा कह रहा है स्थिर विद्युत क्षेत्र होता है, तो स्थिर विद्युत क्षेत्र संरक्षी होता है, याद रखना है। फिर देख रहे हैं विद्युत आवेश का क्वांटम ये शिव मात्रक होता है, इसका मान होता है चार दशमलव सात आठ गुना दस के पावर माइनस दस, इसलिए इसका आंसर ई होगा। एक स्टेट कूलम बराबर कितना होता है? एक स्टेट कूलम बराबर तीन गुना दस के पावर नौ होता है, इतना कूलम होता है, इसको भी याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, फिगर दे दिया है, उसके बाद कह रहा है कि इसका समतुल्य धारिता इक्विवेलेंट कैपेसिटी ज्ञात करना है। तो हम जानते हैं कि C S one by C S बराबर होता है one by C one plus one by C two, इस तरह से यह बढ़ते जाएगा। तो फिर यह दोनों जो है सीरीज में है, इस सीरीज में है तो इसका जब मान निकालेंगे तो हो जाएगा हमारा टू माइक्रोफैराडे। फिर इसका मान और यह दोनों पार्लेल हो जाएगा, और पार्लेल जब होगा तो दोनों को जोड़ देंगे तो दो और दो चार हो जाएगा। इस तरह से फिर तीनों चार, और फिर यहाँ पर जो प्राप्त हुआ है चार माइक्रोफैराडे, और फिर यह चार माइक्रोफैराडे, तीनों जुड़ जाएगा, तीनों सीरीज में हो जाएगा, और तीनों सीरीज में हो जाएगा तो हम फार्मूला से बैठा लेंगे वन बाई सी एस बराबर होता है one by C one plus one by C two plus one by C three. तो इस तरह से इसका आंसर आ जाएगा चार बटा तीन माइक्रोफैराडे, और इसका आंसर हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन है, चौंसठ समरूप बूंद जिसमें प्रत्येक की धारिता पाँच माइक्रोफैराडे है मिलकर एक बड़ा बूंद बनाते हैं, तो बड़े बूंद की धारिता क्या होगी? तो अब दोनों बूंद को हम मान लेते हैं। मान लीजिए कि छोटे बूंद की त्रिज्या जो है, छोटे बूंद की त्रिज्या हम मान लेते हैं छोटा आर है, ठीक है, और बड़े बूंद की त्रिज्या जो है बड़ा आर मान लेते हैं, और दोनों का हम रेडी ए, दोनों का वॉल्यूम निकालते हैं। तो छोटे चौंसठ छोटे बूंद का निकालेंगे तो चौंसठ, और उसके बाद गोला है तो इसलिए फोर पाई, ए, फोर बटा थ्री पाई आर क्यू इसका आयतन निकालते हैं, तो हो जाएगा फोर बटा थ्री पाई आर क्यू, छोटे आर का क्यू बराबर हो जाएगा आपको फोर बटा थ्री पाई आर क्यू बड़े आर का क्यू। इसमें से हम इसको कटा करके और निकालेंगे तो हो जाएगा बड़ा आर बराबर हो जाएगा आपको चार छोटा आर। जब यह मान निकल जाएगा तो हम निकालेंगे आपको, ए, आप जानते हैं कि सी बराबर होता है गोला के लिए four pi epsilon naught R.
तो दोनों को निकाल लेते हैं। मान लीजिए कि छोटे वाले का जो सी है वह है सी वन, सी वन बराबर हो जाएगा आपको फोर पाई एप्सिलॉन not और छोटा आर. फिर बड़े वाले का निकालिएगा तो सी टू निकालना है, इसका मान हो जाएगा फोर पाई एप्सिलॉन not बड़ा आर. यहाँ से one by four pi epsilon naught cut, four pi epsilon naught cut जाएगा और सी वन का मान आप जानते हैं यहाँ पर दे दिया है पाँच, आर से यहाँ आर का मान रखिएगा फोर आर, आर से आर एक कट जाएगा तो बच जाएगा आपको एक फोर, और सी वन का मान दे दिया है पाँच और चार से गुना करेंगे तो सी टू का मान निकल जाएगा, सी टू बराबर हो जाता है बीस माइक बीस माइक्रो फराडे, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा बीस माइक्रो फराडे, सी आंसर होगा। फिर उसी तरह से कह रहे हैं यदि गोले पर आवेश दस माइक्रोफराडे है तो उसकी विद्युत फ्लक्स ज्ञात करें। देखते हैं इसको भी हल करके किस तरह से हो रहा है। ठीक है, उस क्वेश्चन में दिया है चार्ज दे दिया है, चार्ज कितना है, चार्ज दस माइक्रोफराडे दिया है, दस माइक्रोकुलम दे दिया है। तो हम लिखते हैं उस क्वेश्चन को, अब देख रहे हैं क्यू दे दिया है दस, ठीक है। उसके बाद आप जानते हैं कि one by four pi epsilon naught बराबर होता है नौ गुना दस के पावर नौ। इसमें से हम वन बाई एप्सिलॉन not का जब मान निकालेंगे तो हो जाएगा छत्तीस पाई गुना दस के पावर नौ, ठीक है। और आप जानते हैं फाई बराबर होता है क्यू बटा ई नॉट, ई नॉट का मान जानते हैं छत्तीस पाई गुना दस के पावर नौ है, और फिर आप जानते हैं क्यू का मान दे दिया है दस माइक्रोकुलम, तो इसको हल जब करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा यहाँ पर छत्तीस पाई गुना दस के पावर चार न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कुलम, इसलिए इसका आंसर ई होगा, सेवन का आंसर ए होगा, ठीक है। फिर उसके बाद कह रहा है कि विद्युत क्षेत्र का एसआई मात्रक, तो विद्युत क्षेत्र का एसआई मात्रक बी और सी न्यूटन पर कुलम और वोल्ट पर मीटर दोनों होता है। विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का एसआई मात्रक कुलम मीटर होता है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। उसके बाद यहाँ पर भी उसी तरह से फिगर दे दिया और कह रहे हैं धारिता ज्ञात करने के लिए, तो यहाँ पर टू रहेगा, तो दो और तीन जोड़िएगा, चूँकि पार्लेल है तो पार्लेल से जोड़ दीजिएगा, पाँच हो जाएगा। फिर ये सीरीज से निकलिएगा, पाँच और चार का बना लीजिएगा वन बाई सी एस पर, तो उसमें से सी एस का मान निकलेगा तो ये आंसर आएगा बीस बटा नौ माइक्रोफराडे, ठीक है। उसी तरह से यह कह रहा है क्वेश्चन ही है, न्यूमेरिकल दिया है, एक विद्युत द्विध्रुव विपरीत आवेश से बना है, तो इसमें से द्विध्रुव आघूर्ण निकालना है। द्विध्रुव आघूर्ण सी बराबर पी बराबर होता है क्यू आर, तो यहाँ पर क्यू का मान दे दिया है तीन दशमलव दो गुना दस के पावर माइनस उन्नीस कुलम और आर का मान दे दिया है दो दशमलव चार गुना दस के पावर दस मीटर, दोनों को गुना कर दीजिएगा तो हो जाएगा आपको सात दशमलव छः आठ गुना दस के पावर उनतीस कुलम मीटर, यही इसका आंसर होगा।
फिर जो है ये कह रहा है कि टॉर्क निकालना है, तो टॉर्क के लिए फार्मूला होता है पी गुना ई, यहीं सही होगा। उसी तरह से ये तेरह नंबर क्वेश्चन जो है ये दोनों जो है सीरीज में है, तो निकालिएगा छः और छः का तीन हो जाएगा, फिर तीन और छः पैरेलल हो जाएगा, पैरेलल जोड़ दीजिएगा तो हो जाएगा इसका आंसर नौ। उसी प्रकार यहाँ पर दे दिया है आपको एनर्जी निकालना है, तो एनर्जी निकालने के लिए हम जानते हैं one by four pi epsilon naught Q one Q two बटा आर होता है। तो आर का मान दे दिया है आपको चालीस सेंटीमीटर, इसको मीटर में चेंज कर लेंगे। और फिर जो है one by four pi epsilon naught का मान होता है नौ गुना दस के पावर नौ, और क्यू क्यू टू का मान निकालिएगा तो आपका आ जाएगा ए नंबर ऑप्शन। ठीक है, उसके बाद कह रहा है कि दिए गए फिगर में आपको धारिता ज्ञात करना, आवेश निकालना है एक्स पर, तो सी बराबर क्यू बराबर होता है सी भी। ठीक है, तो सी का मान दे दिया है दो माइक्रोफैराडे, और भी निकालेंगे तो पोटेंशियल डिफरेंस हो जाएगा बीस में से दस जाएगा दस, दस में और दो से गुना करेंगे तो बीस हो जाएगा। और जिस पर कम वोल्ट होता है वह निगेटिव होता है, इसलिए एक्स पर कम वोल्ट है इसलिए इस पर माइनस हो जाएगा, तो माइनस बीस कुलम माइक्रो कुलम हो जाएगा इसका आंसर। Thank you. इसके बाद हम इसके आगे वाला क्वेश्चन देखेंगे।